हेलो गाइस, कैसे आप लोग, कैसे चल रही सबकी पढ़ाई? एकदम बढ़िया, एकदम मजेदार। तो my name is Sanjeev Pandey और स्वागत है आपका अपने प्यारे से चैनल में, खूबसूरत से चैनल में, jr college में, जो कि पार्ट है jrtutorials का। सो, जैसा कि आपको पता है, we have started the topic that is structure of atom and nuclei. Structure of atom and nuclei में हम लोग ने स्ट्रक्चर ऑफ एटम पूरा कंप्लीट कर दिया था। हम लोग ने स्ट्रक्चर ऑफ Nuclei चालू किया था, उसमें भी ऑलरेडी हम लोग ने दो वीडियो बना दिया है। हम लोग ने लास्ट लेक्चर में डिस्कस किया था तुम्हारा रेडियो एक्टिव डीके। ओके, तीन तरह के डीके थे तुम्हारे, अल्फा, बीटा, गैमा, तीनों हम लोग ने बेहतरीन तरीके से डिस्कशन कर लिए थे। आज जो हम लोग देखने वाले हैं वो देखने वाले हैं तुम्हारा law of radioactive decay, half life क्या होता है, एवरेज लाइफ क्या होता है और न्यूक्लियर एनर्जी के बारे में बात करने वाले हैं। बेसिकली आज हम लोग ये चैप्टर यहां पे वाइंड अप करने वाले हैं, खत्म करने वाले हैं, याद रखना। ओके चलो, सो बुक और पेन लेके बैठ जाओ, स्टार्ट करते हैं। Let us start with the law of radioactive decay. Okay, तो what is law of radioactive decay? देखो, हम लोग ने पढ़ा है कि जहां पे भी तुम्हारा पेरेंट Nuclei कन्वर्ट होता है डॉटर Nuclei में, तो उसके लिए अलग-अलग प्रोसीजर है भाई। अल्फा डीके है, गामा डीके है, ओके, बीटा डीके है, बीटा प्लस है, बीटा माइनस है। हम लोग ने ये सारा चीज ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है। अब ये जो डीके हो रहा है ना, ये डीके एक लॉ पे डिपेंडेंट है। ओके, ये जो डीके हो रहा है, this decay is dependent on the law. वो एक लॉ फॉलो कर रहा है, एक रूल फॉलो कर रहा है। ओके, उसके हिसाब से वो चल रहा है। तो what is that rule, वो हमको यहां पे देखना है, उस चीज का हमको यहां पे डिस्कशन करना है। Okay, so what is law of radioactive decay? क्या बोलता है law of radioactive decay? अगर हम देखने जाए तो it state that the rate of decay, the rate of decay of nuclei is directly proportional, is directly proportional to the number of nuclei present at that time. मतलब क्या है? मतलब यह है कि अगर इसको मैथमेटिकल फॉर्म में करना रहे तो हम लोग बोल सकते हैं dn by dt is directly proportional to the n। Okay, मतलब ये जो रेट है, ये रेट ऑफ डीके है, ये डिपेंड करेगा कि भाई उस समय कितना न्यूक्लियस है, उस समय कितना न्यूक्लियस है, उसके हिसाब से जो डीके हो रहा है वो डिपेंड करेगा। ओके, सो भाई ये जो n है ये भी फंक्शन ऑफ टाइम रहेगा और ये जो dn है ये भी फंक्शन ऑफ टाइम रहेगा। तो यहां पे तुमको जनरली t देखने मिलेगा, याद रखना। ये जो t है ये तुम्हारा मल्टीप्लाई नहीं हो रहा है, बता रहा है कि भाई जो नंबर ऑफ Nuclei है, that number of nuclei is a function of time. मतलब उस समय जैसे मान लो कि मेरे पास 100 पॉपकॉर्न है, 100 पॉपकॉर्न डीके हो गया, अब 100 पॉपकॉर्न डीके होके 50 हो गया, तो जब 100 था तो क्वांटिटी ज्यादा था, तो रेट जो डीके होने का रेट होगा वो भी ज्यादा होगा। अब 100 से 50 हो गया, मतलब क्वांटिटी कम हो गई, क्वांटिटी कम हो गई तो उसका जो डीके होने का जो रेट है वो उस क्वांटिटी के हिसाब से रहेगा जो एट अ प्रेजेंट है। अगर प्रेजेंट क्वांटिटी ज्यादा होगी तो डीके ज्यादा होगा, प्रेजेंट क्वांटिटी कम होगी तो डीके कम होगा। मतलब the rate of decay is directly proportional to the number of nuclei present at that time.
उस समय भाई कितना न्यूक्लियस प्रेजेंट है उसके हिसाब से डीके होगा, याद रखना। क्लियर बात में आ गई। और यहां पे तुमको एक और माइनस साइन देखने मिलेगा, that minus sign भाई ऑब्वियस सी बात है, माइनस साइन क्या बता रहा है, माइनस साइन बता रहा है कि तुम्हारा जो भी क्वांटिटी है वो कहीं ना कहीं क्या हो रहा है, वो क्वांटिटी कहीं ना कहीं तुम्हारा डिक्रीज हो रहा है। मतलब कोई भी चीज अगर डीके हो रही है तो अगर मेरे पास एक यूरेनियम है, एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, वो अगर डीके हो रहा है तो उसका जो नंबर ऑफ न्यूक्लियस है वो नंबर ऑफ न्यूक्लियस क्या होने वाला है, बाय डिफॉल्ट कम ही होने वाला है, तो इसलिए वो नेगेटिव साइन आता है। ओके, अब यहाँ पे मेरे पास डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल अगर मैं हटा दूं तो मेरे को क्या मिलेगा, मेरे को मिलेगा dn by dt where n is the function of t। याद रखना ये मल्टीप्लाई नहीं है, अगेन I am saying, ये सिर्फ बता रहा है कि भाई वो टाइम का फंक्शन है, equals to minus lambda n of t। ये जो n है यहाँ पे जो t है ये भी वही चीज बता रहा है कि भाई वो मल्टीप्लाई नहीं है, it is a function of time, where lambda is called as, where lambda is your decay constant, where lambda is called as decay constant. Clear बात समझ आ रही है एवरीवन? तो this is your law, ये है तुम्हारा लॉ। अब मान लो कि अगर मेरे को किसी ने बोला कि मेरे पास एक इनिशियल नंबर ऑफ ये है, क्या बोलते हैं, न्यूक्लियस प्रेजेंट है मेरे पास, मेरे को दिया हुआ है कि भाई मेरे पास इनिशियली इतना नंबर ऑफ न्यूक्लिया है, तो मेरे को बोला है कि भाई इतने समय बाद कितना नंबर ऑफ न्यूक्लिया बचेगा ये निकाल के दो, तो क्या हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं, वो चीज हम लोग यहाँ पे देखेंगे। तो let us consider, consider कर लेते हैं कि भाई इनिशियली अपने पास कितना नंबर ऑफ न्यूक्लिया होगा। तो मान लो कि consider initially number of nuclei जो होगा वो एन नॉट होगा। कितना होगा, एन नॉट होगा। हम मान लेते हैं कि भाई कितना नंबर ऑफ न्यूक्लियाई होगा, एन नॉट होगा। तो आफ्टर टाइम टी, भाई आफ्टर टाइम टी वो न्यूक्लियस कितना हो जाएगा, that we have to tell. Okay, तो after time t, after time t the number of nuclei, the number of nuclei is n of t, मतलब that present n। तो what will be this value of n, ये अपने को निकालना है। तो सिंपली क्या करेंगे हम लोग, ये वाला फॉर्मूला यूज करेंगे। तो ये वाला फॉर्मूला क्या हो जाएगा देखो जरा, तो dn by dt is equals to minus lambda n. Okay, अब मैं t नहीं लिख रहा हूं क्योंकि t हमको पता है भाई it is a function of time, तो हम लोग t नहीं लिखेंगे, याद रखना। तो dt इधर ले लो और लैम्बडा n इधर ले लो, तो क्या हो जाएगा देखो जरा, dn by n is equals to minus lambda dt, है ना।
अब इसको सिंपली इंटीग्रेट कर दो, तो तुम इंटीग्रेट करोगे तो कहां से कहां तक इंटीग्रेट करोगे देखो जरा। तो इनिशियली तुम्हारा जो ये है वो एन नॉट है और कहां से कहां जा रहा है, एन तक जा रहा है, और इनिशियली जो तुम्हारा टाइम है वो कहां से कहां तक जा रहा है, जीरो से टी तक जा रहा है, बराबर। तो अगर हम लोग इसको इंटीग्रेट करेंगे तो what is integration of one by x, one by x का इंटीग्रेशन होता है लॉग एक्स, तो ये तुम्हारा one by n, one by n क्या ही हो जाएगा तुम्हारा लॉग एन, बट यहाँ पे नेचुरल लॉग होगा तो याद रखना एल एन लिखना, तो एल एन ओके कहां से कहां तक, एन नॉट से एन तक, is equals to minus lambda तो कांस्टेंट बाहर आ जाएगा, इंटीग्रेशन के अंदर क्या बचेगा वन, वन का इंटीग्रेशन टी होता है, तो टी कहां से कहां तक, जीरो से टी तक। तो यहां पे अगर हम लोग एक बार लिमिट पुट करेंगे तो क्या मिलेगा, that is L N, यहां पे हो जाएगा एन माइनस, एक बार लोअर लिमिट पुट करेंगे L n n naught is equals to, यहां पे लिमिट पुट करेंगे तो minus lambda t minus zero, हाँ या ना। तो इस तरफ का देखो एकदम क्लियर है भाई, t minus zero is nothing but t. और यहां पे देखो हम लोग यूज कर सकते हैं log a minus log b, तो log a minus log b can be written as log a by b, हाँ या ना। तो यहां पे क्या मिलेगा अपने को, यहां पे हम लोग यूज कर सकते हैं L n n divide by n naught is equals to, यहां पे आ जाएगा माइनस लैम्डा टी, आया ना। अब एल एन को उधर भेज दो, तो एल एन को उधर भेज दोगे तुम्हारा ई रेस टू के फॉर्म में हो जाएगा, एन टी लॉग हो जाएगा, तो that is e raise to minus lambda t, और ये हो जाएगा n divide by n naught, ये एन नॉट इधर आ जाएगा, therefore n is equals to n naught e raise to minus lambda t. तो अगर मुझे कोई बोलेगा कि भाई मेरे पास इनिशियली एन नॉट न्यूक्लिया है, आफ्टर सम टाइम के बाद कुछ टी टाइम के बाद कितना नंबर ऑफ न्यूक्लियाई बचेगा, तो इतना नंबर ऑफ न्यूक्लियाई बचेगा, that is n is equals to n naught e raise to minus lambda t, where n naught is nothing but a initial number of nuclei, lambda is your decay constant and t is nothing but a time period. तुम कितने टाइम पीरियड में उसको कैलकुलेट कर रहे हो, तुम 10 दिन का कैलकुलेट कर रहे हो, 20 दिन का कैलकुलेट कर रहे हो, तुम एक साल का कैलकुलेट कर रहे हो, दो साल का कैलकुलेट, जो भी तुम्हारा टाइम पीरियड है वो टाइम पीरियड यहाँ पे तुम जो भी तुम्हारा टाइम स्पैन है वो टाइम स्पैन यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर दो, you will get the n, you will get the n. And what is n, कि भाई उतने टाइम तक कितना न्यूक्लियर डीके होगा। क्लियर बात समझ में आ रही है एवरीवन, हाँ या ना? ओके, कहानी समझ में आ गई। चलो नेक्स्ट is activity. Okay, तो what is activity? तो जनरली जो dn by dt हमने यहां पे लिखा है ना, यहां पे जो तुमको दिख रहा है भाई dn by dt, ये जो dn by dt दिख रहा है ना, ये dn by dt को ही हम लोग क्या बोलते हैं, हम लोग बोलते हैं एक्टिविटी। ओके, बार बार उसको dn by dt, dn by dt ना बोल के हम लोग उसको एक सिंगल नाम दे देते हैं, and that single name is nothing but your activity. Okay, तो activity is nothing but a rate of decay of Nuclei. तो तुम्हारा जो न्यूक्लियस है उस न्यूक्लियस का जो रेट ऑफ डीके होता है ना, वही तुम्हारा क्या होता है, वही तुम्हारा एक्टिविटी होता है। मतलब मैं बोल सकता हूं कि A of t, again A of t का मतलब भाई it is a function of time, तो A of t is nothing but minus d n by d t, where n is also function of time, है ना। मतलब ये जो minus d n by d t है, ये जो पार्ट है ना, दैट ये पार्ट को ही हम लोग क्या बोलते हैं, यही पार्ट को हम लोग एक्टिविटी बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं, एक्टिविटी बोल देते हैं। तो यहाँ पे हम लोग बोल सकते हैं कि भाई एक्टिविटी क्या है तुम्हारा, minus d n by d t. तो तुम उसको minus d n by d t लिखना चाहो तो भी लिख सकते हो, अगर उसको एक सिंगल नाम देना चाहो that is activity, तुम वो भी लिख सकते हो। यस और नो। तो यहां से कहीं ना कहीं क्या मैं बोल सकता हूं कि मेरा जो एक्टिविटी है, यहां पे अगर हम देखने जाएं, अगर एक्टिविटी क्या है, n of t with respect to dt है, हाँ है ना। तो यहां से हम एक्टिविटी को डिफाइन कर सकते हैं। एक्टिविटी को कैसे डिफाइन कर सकते हैं, it can be defined as, it can be defined as, कैसे डिफाइन कर सकते हैं, it can be defined as तुम्हारा rate of change of decay of nucleus with respect to the time. Clear बात में आ गई, हाँ या ना। अब इसको एक और फॉर्म में निकाल सकते हैं। We know that हमारे पास ऑलरेडी एक है, we know that, हमको एक चीज पता है भाई, dn by dt क्या ही होता है, dn by dt is nothing but your lambda into n. dn by dt हमको पता है, dn by dt क्या होता है तुम्हारा, लैम्बडा इंटू एन, बराबर। तो कहीं ना कहीं अगर मैं dn by dt की जगह लैम्बडा इंटू एन पुट करूंगा तो मैं बोल सकता हूं भाई एक्टिविटी किसके बराबर है, लैम्बडा एन के बराबर है। एक्टिविटी किसके बराबर है, लैम्बडा एन के बराबर है। तो अगर, अगर मेरा एन के लिए, अगर एन के लिए ये चीज ट्रू है, that is n is equals to n naught e raise to minus lambda t, तो ये चीज एक्टिविटी के लिए भी ट्रू रहेगा, बराबर। तो मैं यहां पे लिख सकता हूं therefore A of t is nothing but A naught e raise to minus lambda t, where A naught is nothing but your initial uh, activity, where A naught is initial activity. तुम्हारा जो ए नॉट रहेगा वो ए नॉट क्या रहेगा, ए नॉट तुम्हारा इनिशियल एक्टिविटी रहेगा, हाँ या ना। ओके, ये चीज हम लोग ने यहीं से निकाला है, कहीं अलग से नहीं निकाला, याद रखना। ये चीज हम लोग ने ऑलरेडी यहीं से निकाला है भाई। तुम्हारा ए किसके बराबर है, लैम्बडा एन के बराबर है। तो अगर ए लैम्बडा एन के बराबर है तो हम बोल सकते हैं ना भाई हमारे पास एन क्या है, एन हमारे पास पूरा का पूरा ये चीज है, that is n can be written as, that is n naught e raise to minus lambda t. हम लिख सकते हैं, लिख लो, देख लो, अगर नहीं समझ में आ रहा है तो मैं बता देता हूं भाई। हमको पता है a is equals to lambda n, a is equals to lambda n, n can be written as, n can be written as that is n naught e raised to minus lambda t. अब a can be written as lambda into n, तो lambda into n naught can be written as a naught, तो this can be written as a naught e raised to minus lambda t. वही सेम चीज है यहाँ पे, मतलब जो तुम्हारा नंबर ऑफ न्यूक्लियस के लिए ट्रू है वही चीज तुम्हारा एक्टिविटी के लिए भी ट्रू है। यस और नो, बात समझ आया? ओके।
तुम ये डायरेक्टली अगर याद कर लोगे फॉर्मूला तो भी चलेगा। ओके, अब अगर हम देखने जाए तो एक्टिविटी का यूनिट क्या होगा भाई, एक्टिविटी क्या है देखो जरा, it is a decay per second, मतलब कितना न्यूक्लियस डीके हो रहा है पर सेकंड। तो the SI unit, SI unit is decay per second. और ये डीके पर सेकंड को हम लोग एक और नाम बोलते हैं, that is called becquerel. इसको हम लोग क्या बोलते हैं, बेक्यूरल। स्पेलिंग देख लेना चाहता है, स्पेलिंग शायद तक गलत होगा, B E C Q U E E R, यहां पे एक ही है और ई ऐसा, ओके, जिसको हम लोग बी क्यू से रिप्रेजेंट करते हैं। किससे रिप्रेजेंट करते हैं, बी क्यू। साइंटिस्ट हैं भाई जिन्होंने रेडियो एक्टिव एलिमेंट की खोज की थी, उनके नाम पे रखा गया, that is B Q. Okay, तो या फिर उसको तुम डीके पर सेकंड बोलो, डीके पर सेकंड बोलोगे तो भी चलेगा, या फिर तुम उसको बेक्यूरल बोलो, अगर बेक्यूरल बोलोगे तो भी चलेगा, डीके पर सेकंड बोलोगे तो भी चलेगा, बेक्यूरल बोलोगे तो भी चलेगा। एक और यूनिट है that is called curie. Curie भी कंसीडर किया जाता है भाई, तुमको पता होगा Curie family which is nothing but a noble family, Pierre Curie नाम सुना होगा या सुनो, जब हम लोग ये पढ़ रहे थे, क्या बोलते हैं, मैग्नेटिक मटेरियल पढ़ रहे थे, वहां पे क्यूरी लॉ पढ़ा था। तो इसका एक और यूनिट होता है that is that is called as curie. Okay, तो वन क्यूरी जो होता है वो लगभग बराबर होता है तुम्हारा three point seven into ten raise to ten. तो वन क्यूरी बराबर होता है three point seven into ten raise to ten becquerel के आसपास। तो it is also a curie is also a unit of your radioactive decay, that is rate of change of decay, that is nothing but activity. तो तुम्हारा जो एक्टिविटी, उसको एक्टिविटी बोल लो या फिर डीएन बाय डीटी बोल लो, सेम चीज है। ओके, तुम्हारा जो यूनिट होगा वो डीके पर सेकंड बोल लो या फिर उसको बेक्यूरल बोल लो, और अगर बहुत बड़ा वैल्यू आ रहा है तो तुम उसको क्यूरी के फॉर्म में भी रिप्रेजेंट कर सकते हो। तो वन क्यूरी बराबर होता है three point seven into ten raise to ten becquerel. Clear? कहानी समझ में आ गया? समझ में आ गया what is activity? चलो next is half life. Okay, so यहां पे क्या होता है, जो रेडियो एक्टिव एलिमेंट होता है ना, उनके साथ एक ये चीज है कि भाई तुम ये नहीं बता सकते कि वो एलिमेंट कंप्लीटली कब डीके होगा, क्योंकि उसको बहुत टाइम लगते हैं, बिलियंस ऑफ ईयर लगते हैं एक एलिमेंट को कंप्लीटली डीके होने के लिए। तो अगर हम देखने जाए तो एक एलिमेंट को कंप्लीटली डीके होने के लिए बहुत टाइम लगता है। तो हम ये नहीं बता सकते कि भाई एक एलिमेंट कब डीके होगा, एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट या फिर एक रेडियो एक्टिव स्पीशीज है वो कब जाके कंप्लीटली खत्म हो जाएगा, हम ये नहीं बता सकते। हाँ, हम ये जरूर बता सकते हैं कि भाई अगर कोई स्पीशीज है तो वो अपना हाफ वैल्यू कब तक डीके करेगा, मतलब वो अपने इनिशियल अमाउंट का हाफ अमाउंट कब तक होगा, ये हम बता सकते हैं। तो यहां पे वही कहानी है, that is called as half life. What is half life? The time taken for the number of parent radioactive nuclei of a particular species to reduce to half its value. उसके वैल्यू को आधा होने के लिए जो टाइम लगता है that is called as half value. मतलब मान लो कि अगर मेरे पास 100 Nuclei है यूरेनियम का, तो 100 से 50 वो कितने समय में आएगा, that is called as half life, that is called as half life. Okay, so half life का हमारे पास फॉर्मूला है, क्या फॉर्मूला है? तो मान लो कि initially we have N naught number of nuclei, तो initially we have N naught nuclei, N naught number of nuclei, N naught number of nuclei, nuclei. Okay, after time, after time, okay, मान लो कि आफ्टर टाइम टी हाफ, उसको नाम दे देते हैं हम लोग T half. Okay, after time T half मेरा जो न्यूक्लियस है वो क्या बनेगा, तो number of nucleus, number of nuclei become कितना हो जाएगा, that is N naught by two. भाई आधा हो जाएगा ना, आधा। जब मेरा जो टाइम है that time, जब मेरा टाइम हाफ होगा तो उस समय मेरा जो न्यूक्लियस है, जो न्यूक्लियस है वो क्या हो जाएगा, उसके जो भी वैल्यू का आधा हो जाएगा। तो उसका इनिशियल वैल्यू कितना था, एन not, तो वो क्या हो जाएगा, एन नॉट बाय टू, हाँ या ना। तो अगर हम देखने जाएं तो हम बोल सकते हैं कि भाई जब मेरा टाइम, तो हम बेसिकली बोल सकते हैं कि भाई we know that हमारे पास फॉर्मूला है एन बराबर होता है N naught e raise to minus lambda T के, हाँ या ना, ये चीज होता ही होता है, बराबर। अब what is N, तो when time is T half, when time is T half N become N naught by two, तो यहां पे आ जाएगा N naught by two is equals to N naught e raise to minus lambda, यहां पे टी की जगह क्या आ जाएगा, टी हाफ आ जाएगा, क्या आ जाएगा, टी की जगह टी हाफ आ जाएगा। तो यहाँ पे क्या ही मिलेगा मेरे को भाई, N naught N naught get cancel, दोनों कट जाएंगे, हाँ या ना, N naught N naught get cancel, यहाँ पे हो जाएगा वन बाय टू, यहाँ पे जाएगा तुम्हारा e raise to minus lambda T half, ये इधर आएगा तो वापस ये लॉग हो जाएगा, तो that become L N one by two, और यहाँ पे हो जाएगा माइनस लैम्बडा टी हाफ, है ना। T half it's a notation, okay, वो टी और हाफ मल्टीप्लाई नहीं हो रहा है, टी हाफ पूरा का पूरा एक नोटेशन है, ओके। अब यहाँ पे ध्यान से देखो, ये ln है, ये a बाय बी है, तो इसको मैं लिख सकता हूं log a minus log b, तो यहां पे मैं लिखा जा सकता है therefore ln one minus ln two is equals to minus lambda t half. What is log of one? Log of one zero ही होता है, तो this become minus ln two is equals to minus lambda t half. Minus minus get cancel, क्या ही मिलेगा, तो t half will be, that is ये नीचे आ जाएगा, that is ln two by lambda. This is nothing but your half life. So half life can be uh, defined as your natural log of 2 divided by your decay constant, okay, divided by your decay constant, where lambda is nothing but your decay constant. हाँ या ना, मतलब अगर कहीं पे भी क्वेश्चन में decay constant दिया हुआ है तो तुम लोग डायरेक्टली decay constant यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करके टी हाफ का वैल्यू निकाल सकते हो, या फिर अगर कहीं पे टी हाफ का वैल्यू दिया हुआ है तो टी हाफ का वैल्यू यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करके तुम decay constant डायरेक्टली निकाल सकते हो। ओके, अगर तुम लॉग टू का वैल्यू देखने जाओ तो that is approximately equals to zero point six nine three, तो तुम चाहिए तो सिक्स नाइन थ्री भी पुट कर सकते हो, ये टी हाफ के बराबर रहेगा। क्लियर? तो तुमको अगर टी हाफ दिया हुआ तो टी हाफ सब्स्टिट्यूट करो, you will get the lambda. Lambda दिया हुआ तो लैम्डा सब्स्टिट्यूट करो, you will you will get the T half. Okay, मतलब बेसिकली एक स्पीशीज को, एक रेडियो एक्टिव मटेरियल को कब उसका हाफ डीके होने के लिए, हाफ डीके होने के लिए उसको कितना टाइम लग रहा है, वो चीज यहां पे वो बताता है। क्लियर बात समझ में आ रही है एवरीवन? हाँ या ना? ओके, हाफ लाइफ समझ में आ गया सबको? चलो, next is your average life. Okay, तो व्हाट इज एवरेज लाइफ? तो अगेन I am saying कि भाई हम ये कभी नहीं बता सकते कि एक स्पीशीज को डीके होने के लिए, कंप्लीटली डीके होने के लिए कितना टाइम लग रहा है। इनफैक्ट हम ये भी नहीं बता सकते कि एक न्यूक्लियस को डीके होने के लिए कितना टाइम लग रहा है। तो इसलिए हम क्या बात करते हैं, हम बात करते हैं कि एवरेज न्यूक्लियस को, मतलब पूरे पूरे न्यूक्लियस को, पूरे न्यूक्लियस को डीके होने के लिए कितना एवरेज टाइम लगेगा, एक लगभग टाइम लगेगा, एक मीन वैल्यू लगेगा। तो that is nothing but average. तो एवरेज लाइफ हम लोग कैसे डिफाइन करते हैं? It is an average life span of all the nuclei of the radioactive substance. तो पूरे जो रेडियो एक्टिव सब्सटेंस है तो उनका एक एवरेज लाइफ है। जैसे मान लो कि एक न्यूक्लियस है, एक न्यूक्लियस दो साल चला, दूसरा वाला न्यूक्लियस तीन साल चला, चौथा वाला न्यूक्लियस पांच साल चला, उसके पहले वाला न्यूक्लियस एक दिन चला। तो अब सबका अलग अलग है भाई, कोई जल्दी डीके हो जा रहा है, कोई बाद में डीके हो रहा है, कोई स्लो डीके हो रहा है, कोई फास्ट डीके हो रहा है। तो हमको नहीं पता कि कौन सा न्यूक्लियस कब डीके होगा, कितने समय में डीके होगा। ओके, तो हम लोग क्या करते हैं, सबका एक एवरेज ले लेते हैं कि भाई एवरेज, एक एक एवरेज लाइफ क्या होगा किसी भी न्यूक्लियस का डीके होने के लिए। तो it is an average life span of an all nucleus of the radioactive substance. जितने भी न्यूक्लियस प्रेजेंट हैं वो सारे का एक एवरेज लाइफ होता है। ओके, तो जनरली तुम्हारा जो टी एवरेज, उसको हम लोग टाउ से रिप्रेजेंट करते हैं। किससे रिप्रेजेंट करते हैं याद रखना।
टाउ से। तो जो टाउ होता है that will be equals to one by lambda. Tau जो होता है वो बराबर होता है किसके, वो बराबर होता है वन बाय लैम्बडा के, where lambda is nothing but your decay constant, याद रखना, where lambda is decay constant, बराबर। तुम्हारा जो लैम्बडा होता है वो जनरली डीके कांस्टेंट होता है। ओके, अब यहां पे देखो हमारे पास ऑलरेडी इसका वैल्यू है टी हाफ का, टी हाफ का value is nothing but L N two divide by lambda. तो क्या वहां से मैं तुमको बता सकता हूं कि भाई यहां पे T half will be equals to L N two divide by your lambda, हाँ या ना? तो यहां से दोनों का रिलेशन अगर हम लोग देखने जाएं तो क्या मैं वन बाय लैम्बडा के जगह टाउ पुट कर सकता हूं? तो therefore T half will be equals to L N of two tau. This is the relation between your half life and average life. This is the relation between half life and average life. This is the relation between half life and average life. मतलब half life is equals to the uh, natural log of 2 into your uh, average life. Clear बात समझ आ गया? What is average life? भाई पूरे न्यूक्लियस को लगभग कितना टाइम लगता है डीके होने के लिए। ओके, तो that is a life span, life span of individual nucleus. तो सारे न्यूक्लियस की बात हो रही है कि भाई ये पूरे स्पीशीज का सारा न्यूक्लियस लगभग कितने टाइम में डीके होगा, that is called as half life, that is sorry that is called as average life. And the relation between half life and the average life is nothing but T half is equals to L N two, L N is nothing but your natural log into tau, tau is nothing but a half life, average life. Clear बात समझा, समझ में आया भाई तीनों कहानी? What is radioactive law, what is activity, what is half life, what is average life, इसमें से कुछ भी पूछ लेते हैं। ये सारे तो दो दो मार्क के लिए कहीं कहीं पूछते हैं, but law of radioactivity कभी कभी ज्यादा मार्क के लिए पूछ लेते हैं। ओके, तो अगर मान लो कि uh, तीन चार मार्क के लिए पूछ लिया तो पहले ये सारा चीज बताना है, फिर उसके बाद तुमको ये सारा चीज बताना पड़ेगा, हाफ लाइफ भी, और उसमें फिर तुम एवरेज लाइफ भी बता सकते हो, याद रखना। ओके, चलो next is your nuclear energy. अब न्यूक्लियर एनर्जी कहीं ना कहीं तुमने ऑलरेडी पढ़ा है, कहीं ना कहीं तुमने ये नाइन्थ में, टेंथ में, ईवीएस में कहीं ना कहीं तुम ये पढ़ते आ रहे हो, बहुत टाइम से पढ़ते आ रहे हो ये चीज कि भाई न्यूक्लियर एनर्जी, दो तरह की न्यूक्लियर एनर्जी होती है, तुमने कहीं ना कहीं सुना होगा। One is your nuclear fission and one is your nuclear fusion. Okay, अब what is fission? Fission क्या होता है? तो the process in which a heavy nucleus break, heavy nucleus बोले तो तुम्हारा जो यूरेनियम है, थोरियम है, वो ब्रेक होता है, और ब्रेक होता है to form a light nuclei, to form a light nuclei मतलब हल्का न्यूक्लियाई। तो nucleus break into two lighter nuclei with release of energy. तो जब ऐसा प्रोसेस होता है कि भाई तुम्हारा जो एक हैवी न्यूक्लियस है वो ब्रेक होता है और वो एक लाइटर न्यूक्लियस फॉर्म करता है, तो उस दौरान कुछ एनर्जी निकलती है and that energy is in the form of nuclear energy, and that energy is in the, is in the form of nuclear energy and that process is called as nuclear fission. उस प्रोसेस को क्या बोला जाता है? उस प्रोसेस को बोला जाता है न्यूक्लियर फिजन। ओके, अगर वहीं पे मैं बात करूं न्यूक्लियर फ्यूजन, तो न्यूक्लियर फ्यूजन में, फ्यूजन में क्या होता है, दो हल्के एलिमेंट कंबाइन होते हैं और फॉर्म करते हैं एक heavy element. Okay, so the process in which two nuclei fuse together to form a heavy nucleus with release of energy is called as nuclear fusion. Okay, तो जनरली तुम देखने जाओगे तो ये तुम्हारा रेडियो एक्टिव की कहानी है, जहां पे रेडियो एक्टिव एलिमेंट है वहां पे तुमको फिजन देखने मिलता है, जहां पे तुम्हारा न्यूक्लियर फ्यूजन, जहां पे तुम्हारा स्टार ये सब है वहां पे तुमको फ्यूजन देखने मिलता है। ओके, तुम्हारे जो हाइड्रोजन एटम है वो कंबाइन होते हैं टू फॉर्म अ हीलियम, फिर हीलियम कंबाइन होता है, लिथियम बनाता है, बोरॉन बनाता है, ऐसे हैवी मटेरियल मेटल बनते जाते हैं। एंड होता है कहां पे, आयन पे। हम लोग ने डिस्कस किया है भाई, iron has the most stable nucleus, तो सारे के सारे आयन में तब्दील हो जाते हैं। ओके, जैसी आयन में तब्दील हुए मतलब अब अब वो जो स्टार है वो डेड स्टार है, अब वो मरने वाला है, एंड that star वो फट जाता है। ओके, याद रखना iron is the last product of the star. अगर आयन बन गया, अगर लोखंड बन चुका है, इसका मतलब अब वो फटने वाला है, याद रखना। क्लियर? ये एक दो दिन का प्रोसेस नहीं है, याद रखना। It takes billions of year, billions of year. मतलब अगर तुम देखने जाओ लगभग अपने सन का फॉर्मेशन देखने जाओ तो 4.5 अप्रोक्सीमेटली बिलियंस हो गए, तो 4.5 बिलियंस ऑफ ईयर खत्म कहानी। सोच लो, तुम सोच भी नहीं सकते कि भाई कब से काम चल रहा है। अगर देखने जाए तो यस 4.5 बिलियंस ईयर, इतना साल हो गया है सन को ये प्रोसेस कर ही रहा है, वो फ्यूजन कर ही रहा है। अब जब तक उसके अंदर का जो फ्यूल है, फ्यूल इनडायरेक्टली हाइड्रोजन, तो जो हाइड्रोजन है जब तक वो खत्म नहीं होगा तब तक वो चलता रहेगा, चलता रहेगा। अब एक टाइम ऐसा आएगा कि हाइड्रोजन खत्म हो जाएगा। अब हाइड्रोजन खत्म हो गया मतलब अब वहां पे फ्यूजन नहीं हो रहा। अब फ्यूजन नहीं हो रहा है तो इसका मतलब भाई अब उसको रोकने के लिए कोई प्रोसेस नहीं है, तब वो क्या हो जाएगा, ब्लास्ट हो जाएगा और पूरा सोलर सिस्टम गया। फिर मतलब वही है कहानी, जान दो, अच्छी बातें करते हैं। क्लियर? तो डिस्कस करते हैं एक एक करके। सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे थोड़ा सा फिजन के बारे में, क्या होता है फिजन। तो जनरली फिजन में हम एग्जांपल लेंगे यूरेनियम का। किसका एग्जांपल लेंगे? यूरेनियम। अब सबसे बेहतरीन यूरेनियम अगर हम देखने जाए ना, तो सबसे बेहतरीन यूरेनियम जो तुम्हारा होता है वो होता है 236 92। ओके, ये जो यूरेनियम है बहुत बेहतरीन यूरेनियम है, that is 236 92। One of the nuclei used in the nuclear reaction generation by the fission, यहां पे फिजन आएगा, by the fission not fusion, by the fission.
of 23692 uranium. बहुत बढ़िया यूरेनियम है ये, बट प्रॉब्लम क्या है मालूम है क्या, ये डीके बहुत जल्दी हो जाता है, बहुत जल्दी डीके हो जाता है। मतलब ऑलमोस्ट अभी तक 235 वाले जो यूरेनियम है वो डीके हो चुके हैं। ओके, ये बहुत जल्दी डीके होते हैं, तो डीके हो चुके हैं ये, तो ये अपने को जल्दी कहीं मिलते नहीं है। टू थर्टी सिक्स नाइनटी टू कहीं पे मिलते नहीं है। अपने पास जो tremendous amount of new uranium present है वो ये प्रेजेंट है, that is your 238 92। अगर हम देखने जाएं तो तुम्हारा जो ऊपर वाला मास नंबर है, नीचे वाला एटॉमिक नंबर है, ये तो अपने को पता ही है, तो इसमें कुछ ज्यादा दिमाग लगाने वाली बात नहीं है। तो मोर देन 99%, 99% हमारे पास जो नेचुरल यूरेनियम प्रेजेंट है वो किस फॉर्म में प्रेजेंट है, वो 238 के फॉर्म में प्रेजेंट है। अब जो 238 जो है ना भाई, वो लगभग अगर हम देखने जाएं तो वो उसका जो हाफ लाइफ है वो 3 गुना बड़ा है, 3 टाइम्स बड़ा है किससे, 236 से। तो ये हमको उतना ज्यादा इफेक्टिव नहीं है एनर्जी जनरेशन में, मतलब न्यूक्लियर एनर्जी उतना ज्यादा इफेक्टिव नहीं मिलेगा, मतलब कॉस्ट बोलते हैं ना बहुत महंगा पड़ेगा, तो इसलिए हम लोग वो यूज नहीं करते। अब हमारे पास 1% जो बचा हुआ है ना, वो बचा हुआ है हमारे पास 235.92, ये यूरेनियम हमारे पास बचा हुआ है, that is 235.92, ये यूरेनियम है हमारे पास। बट ये है कितना, 1%, पूरे अर्थ पे ये सिर्फ 1% ही अवेलेबल है। अब हम क्या करते हैं भाई, ये उतना काम का नहीं है क्योंकि स्टेबल है, तो हम इसको 236 बनाते हैं। कैसे बनाते हैं, हम इसको रिएक्ट कराते हैं, इसको बम्बार्ड कराते हैं एक न्यूट्रॉन से। ओके, मतलब मान लो कि यहां पे मेरे पास एक यूरेनियम है, ये जो यूरेनियम है इस यूरेनियम का जो 235 है, 235.92 यूरेनियम है, इसके सामने एक न्यूक्लियस को बम्बार्ड कराते हैं। न्यूक्लियस मतलब न्यूट्रॉन को, एक न्यूट्रॉन को ऐसे बम्बार्ड कराते हैं। अब जैसे ही एक न्यूट्रॉन बम्बार्ड हो गया तो भाई क्या हो जाएगा, ये जो 235 है that become 236। अब ये जो 236 है this is the बेहतरीन रेडियो एक्टिव। ओके, ये बहुत बेहतरीन रेडियो एक्टिव सब्सटेंस बन जाता है। तो अब ये क्या होता है, ये डीके होना फॉर्म होता है। तो ये क्या करता है, रेडियो एक्टिव डीके शो करता है। अब रेडियो एक्टिव डीके अलग अलग पॉसिबिलिटीज है, अलग अलग रिएक्शंस बनते हैं। तुम्हारे सामने ऑलरेडी मैंने 3 रिएक्शंस दे दिए हैं कि भाई मान लो कि ये रिएक्शन नंबर 1 है, ये रिएक्शन नंबर 2 है, ये रिएक्शन नंबर 3 है। इसके अलावा भी बहुत सी पॉसिबिलिटीज है, बट मैंने एग्जांपल दिए हैं, जो तुम्हारे बुक में एग्जांपल दिए वो 3 बेहतरीन तरीके से एग्जांपल है कि भाई तुम्हारा आयोडीन बन सकता है, वाई बन सकता है, वाई से मुझे पता नहीं क्या है, वाई से क्या था मुझे आइडिया नहीं है, और साथ में 2 न्यूट्रॉन निकलेगा, तुम लोग चेक कर लेना वाई से क्या था और कमेंट सेक्शन में मेरे को बता देना। फिर अगर हम देखने जाए तो एक और कंडीशन बन सकता है, तुम्हारा बेरियम आ सकता है, फिर उसके बाद क्रिप्टॉन आ सकता है, फिर तुम्हारा टू एन दो न्यूट्रॉन बन सकता है, फिर तुम्हारा एक एस बी आ सकता है, तुम्हारा मेरे ख्याल से लेड, और फिर एन बी आ सकता है, एन बी क्या था, न्यूबिलियम करके कुछ तो है, और साथ में 4 न्यूट्रॉन निकल सकता है। ये ये सुनो, मतलब क्या होगा, अगर हम देखने जाएं तो यहां से लगभग एक एवरेज।
ऐसा माना जाता है कि एवरेज तीन न्यूट्रॉन निकलते हैं। क्या होता है? तीन न्यूट्रॉन निकलते हैं। अब ये जो तीन न्यूट्रॉन निकले ना, ये क्या करेंगे, ये आगे जाके तीन यूरेनियम के साथ रिएक्ट करेंगे। तुम्हारा यहाँ पे 235 वाला जो यूरेनियम है ना, सॉरी 235, यहाँ पे भी 235 है, यहाँ पे भी 235 है। तो ये जो लग, एवरेज अगर तुम देखने जाओ तो लगभग तीन का एवरेज आता है, दो प्लस दो प्लस चार आठ, आठ डिवाइड बाय तीन करोगे तो तीन का आ, लगभग तीन का एवरेज आता है, two point nine, two point eight का एवरेज आता है। तो ऐसा मानते हैं कि तीन न्यूट्रॉन निकल रहा है। अब ये तीनों न्यूट्रॉन क्या करेगा, एक एक और यूरेनियम को जाएगा और इसको 236 बनाएगा, तो ये तुम्हारा 236 हो जाएगा, फिर ये भी तुम्हारा 236 हो जाएगा और ये भी तुम्हारा 236 हो जाएगा। और जैसे ये सारे 236 हो गए, ये वापस रिएक्शन शो करना चालू करेंगे और ये वापस रिएक्शन शो करना चालू करेंगे तो भाई वापस पॉसिबिलिटीज निकलेगा, वापस तीन न्यूट्रॉन, वो तीन न्यूट्रॉन और तीन न्यूक्लियस को जाके क्या करेंगे, 236 बनाएंगे। तो ऐसे ये रिएक्शन चलते रहेंगे। Okay, so this is called as chain reaction. ये तुम्हारा चेन रिएक्शन है। ओके, तुमने देखा रहेगा शायद तक डायग्राम, ऐसे एक यूरेनियम होता है, फिर वहां से तीन न्यूक्लियस निकलते हैं, फिर उस तीन में से तीन यूरेनियम और बनता है, बराबर। ऐसा वाला तुमने डायग्राम देखा रहेगा। इसको तुम लोग चेन रिएक्शन बोलते हो। क्या बोलते हो? चेन रिएक्शन बोलते हो। अब ये इस्तेमाल क्यों होता है भाई? ऑब्वियसली पावर जनरेशन के लिए इस्तेमाल होता है। तुम्हारे आसपास अगर तुम देखने जाओ तो तुम्हारे पास न्यूक्लियर पावर प्लांट होगा, तो न्यूक्लियर पावर प्लांट में यूज होता है टू uh, क्या, जनरेशन ऑफ द इलेक्ट्रिसिटी. यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन के लिए भी ये प्रोसेस काम आता है। ओके, जनरली हम लोग यूरेनियम यूज करते हैं इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन में, यूरेनियम रॉड यूज करते हैं। क्लियर बात समझ आ रहा है एवरीवन? कहानी समझ में आई? What is fission? Fission की कहानी है, ओके। फ्यूजन की कहानी थोड़ी सी अलग होती है। फ्यूजन की कहानी होती है सन के अंदर, क्योंकि उसको बहुत ज्यादा हाई टेम्परेचर चाहिए। तो अगर हम लोग बात करें न्यूक्लियर फ्यूजन का, तो न्यूक्लियर फ्यूजन जनरली कहां पे होता है? जनरली न्यूक्लियर फ्यूजन होता है तुम्हारे सन में, वो भी सन में कहां पे? उसके कोर में, because the temperature of the centre of the sun is about ten raise to seven kelvin. तो उस कोर का जो टेम्परेचर है वो लगभग दस लाख ना, टेन रेज टू सेवन बोले तो हाँ लगभग दस लाख के करीब करीब उसका क्या है, टेम्परेचर है। अब दस लाख केल्विन के करीब करीब उसका टेम्परेचर मतलब बहुत ज्यादा हाई टेम्परेचर है, तो वहां पे फ्यूजन होता है। ओके, अब फ्यूजन कैसे होता है? तो फ्यूजन होता है with the help of four hydrogen atom. अब हमको बहुत लोग को ना ये चीज कंफ्यूज होता था कि दो हाइड्रोजन एटम ही फ्यूज होते हैं, ना ना ना, यहाँ पे चार हाइड्रोजन एटम फ्यूज होते हैं, याद रखना। कैसे चार हाइड्रोजन एटम फ्यूज होते हैं? तो मान लो हाइड्रोजन एटम के पास प्रोटॉन होता है, प्रोटॉन होता है, प्रोटॉन होता है, प्रोटॉन होता है, बराबर।
तो ये चारों हाइड्रोजन एटम, ये चारों हाइड्रोजन एटम, ये प्रोटॉन है, ये सारे प्रोटॉन है। अब ये सारे के सारे आपस में फ्यूज होते हैं, क्या होते हैं, फ्यूज होते हैं। अब सारे के सारे आपस में फ्यूज हो रहे हैं तो क्या हो रहा है, यहाँ पे दो प्रोटॉन बन रहा है, बराबर, दो प्रोटॉन बन रहा है। तो ये दो प्रोटॉन तो ऊपर वाले प्रोटॉन बन जाते हैं, बट ये जो दो प्रोटॉन है ना, यहाँ पे तुम्हारा बीटा डीके होता है, याद है, प्रोटॉन से कन्वर्ट होता है न्यूट्रॉन से, तो तुम्हारा पॉजिट्रॉन निकलता है, यस और नो। यहाँ पे देखो दो पॉजिट्रॉन निकल रहा है, तो यहाँ पे होता है तुम्हारा बीटा डीके, और ड्यूरिंग that beta decay ये जो दो प्रोटॉन है ना, ये कन्वर्ट हो जाते हैं दो न्यूट्रॉन में, और जैसे ही दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन बना तो ये क्या है तुम्हारा, ये तुम्हारा हीलियम है, हीलियम का न्यूक्लियस है तुम्हारा, ये क्या है, हीलियम का न्यूक्लियस है। तो जनरली तुमको चार प्रोटॉन चाहिए एक अल्फा पार्टिकल बनाने के लिए। अल्फा पार्टिकल बोले तो तुम्हारा हीलियम का न्यूक्लियस, ओके। तो चार प्रोटॉन में से दो प्रोटॉन क्या हो जाते हैं, प्रोटॉन में ही रहते हैं, बट जो दो प्रोटॉन है वो कन्वर्ट हो जाते हैं दो न्यूट्रॉन में। कैसे होते हैं, बीटा डीके। हम लोग ने ऑलरेडी बीटा डीके का डिस्कशन किया हुआ है, अगर तुमको याद होगा तो। कहां पे है रेडियो डीके, हाँ यहाँ पे देखो भाई, यहाँ पे तुम देखोगे तो तुम्हारा जो प्रोटॉन है वो न्यूट्रॉन में कन्वर्ट हो रहा है, कैसे, पॉजिट्रॉन और न्यूट्रिनो को निकाल के, यस और नो। तो यहाँ पे भी वही कहानी होता है कि अगर तुम देखने जाओ तो तुम्हारा जो चार प्रोटॉन है उसमें से दो प्रोटॉन तो प्रोटॉन ही है, बट जो दो प्रोटॉन है, बचा हुआ दो प्रोटॉन, वो न्यूट्रॉन में कन्वर्ट हो रहा है। तो जैसे ही वो न्यूट्रॉन में कन्वर्ट हो जाएगा तो साथ में दो पॉजिट्रॉन निकालेगा और न्यूट्रिनो निकालेगा, और साथ में ट्रेमेंडियस अमाउंट ऑफ एनर्जी निकालता है, that is 26.7 mega EV के आसपास एनर्जी निकालता है वो। Okay, so this is your reaction. ये तुम्हारा क्या है, ये तुम्हारा फ्यूजन रिएक्शन है। ओके, ये क्या है तुम्हारा फ्यूजन रिएक्शन है। अब क्या होगा भाई, हाइड्रोजन कंबाइन होंगे, फ्यूज होंगे, हीलियम फॉर्म करेंगे, हीलियम के बाद फिर लिथियम, ऐसे ऐसे बहुत लाइटर एलिमेंट बनेगा, कहां तक, हाँ आयन तक, तुम्हारा एफई तक। अब जैसे ही एफई बन गया ना, अब उतना ज्यादा एनर्जी नहीं होता कि हम और ज्यादा उसको डिफ्यूज कर सके। तो जो अगर तुम देखने जाओ तो एफई के बाद जो भी एलिमेंट बन रहे हैं ना, इसका मतलब वहां पे इससे ज्यादा अमाउंट ऑफ एनर्जी प्रेजेंट है, मतलब यहाँ पे इससे ज्यादा टेम्परेचर प्रेजेंट है, और इससे ज्यादा टेम्परेचर प्रेजेंट है मतलब वहां पे क्या हो रहा है भाई, वो जो सन है वो सन मतलब जो स्टार है वो कहीं ना कहीं ब्लास्ट हो रहा होगा। ओके, तो वहां पे जहां पे सुपरनोवा ये सब होता है ना, वहां पे जाके कुछ हेवियर मेटल बनते हैं, मतलब न्यूक्लियर तुम्हारे आयन से और ज्यादा हैवी मेटल वहां पे बनते हैं, क्योंकि उनको फ्यूज करने के लिए और ज्यादा टेम्परेचर का रिक्वायरमेंट होता है। क्लियर? जो नॉर्मल स्टार होते हैं वहां पे एफई तक रिएक्शन तुमको देखने मिलेगा। अगर एफई फॉर्म हो गया, आयन फॉर्म हो गया, मतलब उसका फ्यूल टोटली खत्म हो चुका है, अब वो फूटने वाला है, याद रखना। समझ में आ गया? तो जनरली इसके ऊपर डिफरेंस बिटवीन आने के चांसेस होते हैं न्यूक्लियर फिजन और न्यूक्लियर फ्यूजन के बीच में। ओके, तो तुम लोग लिख सकते हो, यस और नो डेफिनेशन लिख दो, मैंने यहाँ पे डेफिनेशन दिया हुआ है, तुम लोग डेफिनेशन लिख दो और बाद में रिएक्शंस एक्सप्लेन कर दो। ओके, क्लियर? बात समझ में आ गया everyone? So here we have completed your topic, that is your structure of atom and nuclei. यहाँ पे हमने स्ट्रक्चर ऑफ एटम और Nuclei खत्म कर दिया है। नेक्स्ट लेक्चर में we will start with your semiconductor. अब सेमीकंडक्टर पढ़ने के लिए कहीं ना कहीं तुमको 11th का सेमीकंडक्टर आना बहुत जरूरी है। तो मेरा एक सजेशन है कि ऑलरेडी हम लोग ने 11th का सेमीकंडक्टर पढ़ा दिया है, वहां पे जाके एक बार रिवाइज कर लो, क्योंकि 11th का सेमीकंडक्टर 12th का सेमीकंडक्टर भाई डिपेंडेंट है। तुमको P type, N type, PN junction, diode, reverse bias, forward bias, ये सारा का सारा कहानी, ये सारा का सारा स्टोरी पहले से ही पता होनी चाहिए। ओके, तो मेरा एक सजेशन रहेगा कि रिवाइज कर लो, क्योंकि जब हम सेमीकंडक्टर पढ़ेंगे, again semiconductor is also purely a theoretical topic, तो वो पूरा का पूरा एक थ्योरेटिकल टॉपिक है। तो जब हम सेमीकंडक्टर पढ़ेंगे तो कहीं ना कहीं तुमको वो चीजें अच्छे से आ जाए समझ में। ओके, चलो, सो अगर वीडियो यहां तक देखा है तो क्या करना है, वीडियो को Like करना है, चैनल पर फर्स्ट टाइम आया तो चैनल को Subscribe और बेल आइकन जरूर दबा देना, क्योंकि जैसी वीडियो अपलोड हो तुम तक वो वीडियो जरूर पहुंच जाए। ओके, चलो, सो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए पढ़ते रहो, मेहनत करो, क्योंकि ऑलमोस्ट खाली मेरे ख्याल से 40-50 दिन है। ओके, 2 महीना भी मैं नहीं बोलूंगा, 40-50 दिन है तुम्हारे पास, क्योंकि बाकी सारा दिन तुम्हारा, अ, सबमिशन ये सब में जाने वाला है। ओके, तो मेहनत करो। ओके, चलो, सो आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। आज के लिए बस इतना ही। That's it for today. Thank you so much everyone.